हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम HSSC screening exam में पूछी जाने वाली haryana gk के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मुझे पता है बाद में तो आप भूल जाओगे। So let's start video. Question है, राजधानी सिटी चंडीगढ़ का नाम कहाँ से व्युत्पन्न किया गया? चंडीगढ़ यानी कि चंडी का किला, तो चंडीगढ़ का नाम है वो चंडी मंदिर से व्युत्पन्न हुआ है। यहाँ पे देवी दुर्गा का रूप चंडिका यानी कि चंडी है, उसका एक मंदिर है जिसकी वजह से इसका नाम चंडीगढ़ पड़ा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मैच गलत है? पहला है हिसार का संस्थापक फिरोज शाह तुगलक, ये मैच बिल्कुल सही है। हिसार की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन ईस्वी में की थी। हिसार में गुजरी महल भी है जिसकी इमारत में काले पत्थर का प्रयोग हुआ है। इसको फिरोज शाह तुगलक ने अपनी रानी गुजरी के लिए बनवाया था। अगला ऑप्शन है फरीदाबाद का संस्थापक शेख फरीद, ये भी बिल्कुल सही मैच है। फरीदाबाद की स्थापना शेख फरीद ने ही की थी। रेवाड़ी का संस्थापक राजा रेवात, ये भी बिल्कुल सही मैच है। जो डी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। सिरसा का संस्थापक है वो राजा सरस नहीं है, तो ये मैच आपका गलत है। अगला क्वेश्चन है, अभी हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है? तो फिलहाल हरियाणा का मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर और इनका संबंध करनाल विधानसभा क्षेत्र से है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली सुप्रसिद्ध कवि का जन्म वर्ष कौन सा है? अठारह सौ सैंतीस। अगले क्वेश्चन में एक अभिकथन दिया गया है और उसका कारण दिया गया है और पूछा गया कौन सा सही है कौन सा गलत है। अभिकथन है, हरियाणा के अंबाला में निम्नतम वर्षा होती है और उसका कारण क्या दिया गया है कि यह शिवालिक पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो अगर हम अभिकथन की बात करें कि हरियाणा के अंबाला में निम्नतम वर्षा होती है तो यह गलत है, क्योंकि हरियाणा के अंबाला में निम्नतम नहीं बल्कि अधिकतम वर्षा होती है। और इसका जो रीजन दिया गया है कि यह शिवालिक पहाड़ियों से घिरा हुआ है, तो अंबाला है वो शिवालिक पहाड़ियों से घिरा हुआ है, ये बिल्कुल सही है। जितने भी इलाके शिवालिक पहाड़ियों से घिरे हुए हैं उनमें अधिकतम वर्षा होती है, तो अंबाला शिवालिक पहाड़ियों से घिरा हुआ है और यहाँ पे अधिकतम वर्षा होती है। सो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा डी। असर्शन है वो गलत है, लेकिन उसका जो रीजन है वो सत्य है। अगला क्वेश्चन है, मगर प्रजनन केंद्र किस जिले में स्थित है? कुरुक्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार हरियाणा के किस जिले की जनघनता न्यूनतम है? तो जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है सिरसा में और सबसे अधिक है फरीदाबाद में। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा में कुल कितनी सीटें हैं?
नब्बे और लोकसभा में है दस सीटें हरियाणा की। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के कौन से दो जिलों में विशेष पर्यावरण न्यायालयों की स्थापना की गई है? तो ये दो जिले हैं फरीदाबाद और हिसार। अगला क्वेश्चन है, गणगौर का त्योहार किस महीने में मनाया जाता है? तो गणगौर का त्योहार है वो मार्च अप्रैल में होलिका दहन के पश्चात 16 दिन तक मनाया जाता है। गणगौर त्योहार के दिन शिव पार्वती की पूजा की जाती है और कंवारी लड़कियां और सुहागने इस दिन व्रत रखती हैं। यह मान्यता है कि कंवारी लड़कियां अगर गणगौर का व्रत रखती हैं तो उन्हें मनचाहा वर मिलता है और अगर सुहागने इस व्रत को रखती हैं तो उनके पति की लंबी उम्र होती है। अगला क्वेश्चन है, साइना नेहवाल का जन्म किस जिले में हुआ? तो इनका जन्म है वो हिसार में हुआ था और ये बैडमिंटन खिलाड़ी है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सिंगर सोनू निगम का जन्म किस जिले में हुआ? फरीदाबाद जिले में। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध स्मारक किशोरी महल कहाँ स्थित है? तो किशोरी महल है वो पलवल के होडल में स्थित है। इस महल का निर्माण राजा सूरजमल ने अपनी पत्नी किशोरी के लिए करवाया था। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के किस स्थान में थर्मल पावर स्टेशन स्थित है? हिसार में। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा के निम्न जिलों में से किसका शहरी बाल लिंगानुपात उच्चतम है? मेवात का। हरियाणा सरकार ने नई उद्योग नीति कब लागू की थी? वर्ष 2005 में। हरियाणा का दूसरा राज्यपाल कौन था? बी एन चक्रवर्ती। और हरियाणा का प्रथम राज्यपाल कौन था? धर्मवीर। और अगर वर्तमान राज्यपाल की बात की जाए तो कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। सत्यदेव नारायण आर्य है वो सत्तरवें राज्यपाल हैं हरियाणा के। अगला क्वेश्चन है, लाडली सामाजिक सुरक्षा भत्ता योजना हरियाणा राज्य में कब लागू की गई थी? तो लाडली सामाजिक सुरक्षा भत्ता योजना है वो हरियाणा में 1 जनवरी 2006 को लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन है, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? न्यायमूर्ति रामलाल। और अगर वर्तमान की बात की जाए तो वर्तमान में पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है? रविशंकर झा। हरियाणा उच्च न्यायालय कहाँ कार्यरत है? चंडीगढ़ में। तो ये थे HSSC pgt screening exam में पूछे गए haryana gk के कुछ क्वेश्चन। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.